अजारों खुवाइश ए ऐसी के हर खुवाइश बिदम निकले बहुत निकले मेरे अर्मान फिर भी कम निकले नई समझे गालिप साब जीवित होते तो आपको इसकार्थ समझाते इसकार्थ समझाने का समय नहीं है मेरे पास मिस्टर जैसवल बस इतना समझ लीजिए कि मैं अपनी खुवाइश सत्य तक पहुचने की पूरी गर के रहूँगा और आपकार्मान मुझे हाराने का कभी बुड़ा नहीं होगा यह रॉनर रहा प्रश्ण अलोकिक संसार पर विश्वास करने का तो यह विश्वास मुझे पहले भी नहीं था आज भी नहीं है और आगे भी कभी नहीं होगा इस समय मैं अदालत से विनती करता हूँ कि अपने साहय के हिफाज़त के लिए मुझे वहाँ जाने दिया जाए और इस केस के अगली तारीक भी चाहिए और रहुड़ा ठीक है यह अदालत अगली सुनवाई तक मुलतवी की जाए स्वामी राजनात के श्राप की खौफनाथ दास्तान ने एक बार फिर मोहनार या मर्डर केस को एक नया मोड़ दे दिया है चौकाने माली बात तो यह है कि इस बार जाने माने एड़ोकेट केटी पाठक भी इस प्रकोप से नहीं बच पाए उनके सहायक वरुन पर जान लेवा हमला हुआ जब वो टापू के करीब पहुच गया थे वरुन इस वक्त जिंदगी और मौत के बीच हॉस्पिटल में जूच रहे हैं इसके अलावा राजन धडानी के सहायक की भी अदबत तरीके से मौत हो गई जिसके गवा खुद केडी पाठक हैं बहराल एक के बाद एक होती इन घटनाव से ऐसा लगता है ये केस एक अंसुलजी पहेली बनता जा रहा है लेकिए जन्ता की रक्षा करना हमारा काम है लेकिन हम भी एक इंसान है हमारे भी भी बच्ची हैं डिपार्टमेंट के लाग कहने पर भी हम टाबू पर अपनी जान जोकिंग पर नहीं डार सकते इसलिए हम लोगों को नहीं फैसला किया है कि हम इस पत से इस्टीफा देते हैं मिस्ट्र पाथर यह क्रिटिकल और आम पूरी कोशिश कर वे हैं क्यों डॉक्टर केडी मैंने तुमको बोला थाना उधर खट रहा है वर उनको अधर मत भेजो अजिए नेवर लेसं टूमी लेली रोट वरी वरून फाइटर है ठीक हुच है केडी सब उस ताप में पर भूत है भूत बेटा इमत से काम लो तू तू मेरा बाहतुर बच्चा है याद है जब मैं तुझे बच्पन में कहानी सुनाया करता था तो तू उस का एंड पहले ही बता देती थी अब अपनी पापा की कहानी का एंड नहीं बताईगी मेरे बच्चे नहीं बताईगी आपको कुछ नहीं होगा पापा मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी और थर हमारे साथ केडी सर भी तो है आप देखना हम ये केस जरूर जीतेंगे एन जल्दी आपको घड ले जाऊंगी पापा आप उनको जाने ढूँ साप आप उनको जाने दो साफ, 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 कि कभी भी तुमने उस टापु से यह उसके आसपस से किसी प्रकार कभी खीचाव महिसूस किया है कि नहीं साँ गुछ भी नहीं पहले पहले तो जब अपन उस टापु की तरफ जयाताता था ना साफ तो अपने को धर लगता था साब लेकिन अपने को कभी कोई नुक्सान नहीं पुचाया साब शायद उसको मालूम होईगा साब कि अपन तो गरीब गाओं माले साब अपने अपनी रोजी रोटी के लिए उदर जाता था साब लो रहा ये जो तुम्हारा बॉस है कंष गद शाब घृटी के अपने को भी कुछ बताया साब कम संच पलं साब शाब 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 कर। तुमटो गए तोस्त तुमटो गए केडी तो में भी नहीं सकती हूं पंड जिस तरा से सब को चल रहा है उसे मेरे को यकीन है कि तुम मानो या ना मानो भूटप्रेट एग्जिट्स करते हैं सोच रहा हूं लेकिन समझ नहीं बा रहा हूं कि ऐसा क्या किया उन तसकरों ने कि साफ बच निकले जब भी वो टाप उपर जाते थे तो एक खरोच तक नहीं आती थी उन्हे जबकि मोहन चॉपर से क्या था वरन मोटर बोट से क्या था तर तब भी तो क्या हुआ? हुआ नहीं है विली होगा इसी केस के कारण वरुन की यहादत हुई है मुझे किसी भी हाल में इस पहली को चुल जाना है और मैं वादा करता हूँ जिस व्यक्ति के कारण वरुन इस्तिती में है वो मेरे हाद से बच नहीं पाएगा दवे मेरे मेरे में ज्यादा समय नहीं है मेरे एक काम करेगा ठैक्स जान से सुन यरॉनर आज अदालत में मैं इस केस के बारे में कुछ ऐसा खुलासा करने वाला जो इस केस की दिशा को बदल कर रख देगा सर्वब रथम यरॉनर जिस हेलिकॉप्टर में आरिया साब के मित्यू हुई उसमें कोई तक्नीकी खराबी नहीं थी और नहीं तसक्री करताओं ने उस पर हमला किया यह आप क्या कह रहें केडी मतलब आपके हिसाब से उस थीक कहा इसने बिल्कुल थीक कहा इसका मतलब तु आ गया सीधे रास्ते को जान गया तंत्र मंत्र की शक्ति को शीख गया उस खूनी दानव के शैतानी रास्ते को उसके बथ को एक साब आँ वो आपकी वह जो खुआइश थी सत्य तक पहुँचने की खुशी हो रही बताते हो है कि आपकी वह खुआइश पुरी हो गया जैसवाल साहब सत्य तक पहुचने की मेरी खुआश हमेशा पूरी होती है और आपका चीतने का आर्मान संभवत इस बार भी पूरा नहीं होगा स्वामी जी अभी भी समय है सत्य बता दीजी वरना बहुत जल्द आप काल कोटरी में बैट कर तारे गिन रहे हो कि अभी पूर्ख तुने मेरी शक्ति को मेरी साधना को ललका रहे तो मैं तुझे नहीं छोड़ोंगा गदाप नहीं छोड़ोंगा तुझे यही पर दश्मत कर दूंगा राख कर दूंगा कि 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 क क क क क हम झाले, दुछे लिला है जूटे जादूगर को इसी की कला का नमूना दिखाना आवश्यक्त है बस्तव में ये कोई जादू नहीं है केवल हाथ की सफाई है और ये दुआ, विभूती, राक, हित्यादी ये केवल आखों का धोका है, ये रोनून, इसमें यंत्र का उप्योग होता है कुछ ऐसे यंत्रों का है, ये रोनून, जहां से राक निकल दी है ये रोनून, अब मैं अदालत में आपकी अनुमती हो तो एक और जादू प्रस्तूत करना चाहूंगा अनुमती ये उसी टापू का एक प्रती रूप है मान लेते हैं कि असल जहाज है, यहां से निकलती है, जहाज को कुछ नहीं हो यहां से निकलती है, तो जहाज को कुछ नहीं हो कि यूर अनर टापू के इस हिस्से से जब जहाज निकलता है तो इस तरह से टापू से जा चिपकता है अब यूर अनर मान लेते हैं कि ये विमान है या फिर वो चौपर जिस पर आर्या साब सवार दे यह जैसे ही टापू से गुजरता है और जब टापू के उपर पहुंचता है तो यू टापू की तरफ खिच जाता है प्रश्ट ये उठता है कि ये लोहे से बनी चीजें टापू की तरफ क्यों खिच कर जाती है यह एक मिने देखने हैं इया फटक साफ जादू जादू मैजिक मैजिक कुछ नहीं है यूर ओनर मैगनेट है मैगनेट लो चुमबक पहली बार जीवन में आपने दिमान बात कि है आये नहां के मेताने में यह रॉनर जैसवाल साहब ने बिल्कूल सही का चुम्बक ही है इस केस के शुरुवात से एक बात मुझे सताती रही कि अंततह क्यों तात्या तावडे को उस टापू ने नुकसान नहीं पहुचा है फिर मैंने सोचा कि तात्या तावडे कभी भी लुहे से बनी नौका में सवार होकर उस टापू पर नहीं किया वो तैर कर उस टापू पर जाता था यह रॉनर इस मर्डर मिस्ट्री का सबसे बड़ा विलन है उस टापू पर उस चटान में चुम्बक यह रॉनर तैटलाइट की इन सुचियों के अनुसार उस टापू पर जो पत्थर पड़े हुए है उनकी संराचना में ही रहस्य चुपा हुआ है और यह रहस्य है फेरस आकसाइड फेरस आकसाइड जिससे लोह धातू बनता है और लोह धातू से बनता है यह रॉनर चुम्बक यह रॉनर लोहे का एक और रूप होता है चुम्बक जैसा कि हम सब जानते हैं जब लोहे की कड़ों के संग्रा में पुना निर्मान हो जाता है तो वो चुम्बक बन जाता है ऐसा ही उस टापू पर पड़े पत्थरों के साथ हुआ उन पत्थरों में चुम्बक की मातरा इतनी अधिक है के पास से गुजरती हुई लोहे की किसी भी चीज को अपनी और खीच लेता है चाहे फिर वो हवाई जहाज हो या पानी का जैसे ही उनका हेलिकोप्टर इन पत्थरों के पास से गुजरा पत्थरों की चुम्बक शक्ती ने उनके हेलिकोप्टर को अपनी और खीच लिया जिसके कारण उनका हेलिकोप्टर दुरगटना गरस्थ हो गया योर अनर उन टापू के पत्थरों में चुम्बक होने से सबसे अधिक लाब स्वामी राजनात जी को हुआ है उन्होंने विज्ञान को आध्यात्म का रूप देखा भुले भाले लोगों को बेवकूफ बनाया अपना विवसाय चलाने के लिए अलौकिक शक्ति जैसी विचारधारा पर प्रोसीकूशन का रवईया बेहद अफसोस बरा है और मिस्टर थड़ानी आप जैसे जिम्मेदार नागरी को ये शोभा नहीं देता कि ऐसे ढोंगी बाबाओं को आप बढ़ावा दें जबकि केडी का तर्क और उनकी सोच उसकी मेदाद देता इस विश्चे पर मैं आपको मुबारक बाद देना चाहूंगा केडी दन्यवाद गरो ना केडी सर किन्तु ये केस अभी तक शेश नहीं हुआ है अभी जो जानकारी प्राप्त हुई है मझे उसके अनुसार नहीं मैं ये कह सकता हूँ कि मोनार्या जी की दुरगटना में मिर्त्यू नहीं हुए उनकी हत्या की गई हाँ क्या नेरी बात को प्रमानित करने के लिए मैं एक वैमानिक विशेश अग्य मिस्टर बक्षी को कड़गरे में बलाने के अनुमती चाहता हूँ मिस्टर बक्षी एक वायूयान इंजिनियर है और हवाई यातायात नियंत्रण कक्षा में अफसर के रूप में कई वर्षों से काम कर रहें कितने वर्ष हो गए आपको मिस्टर बक्षी जी पिछले दस सालों से है अपके अनुखव में इन चार्ट का क्या मतलब होता है क्या आर्थ होता है यह अदालत को सुझाए इसे अरोनोटिकल चार्ट कहते हैं यह हर एक पालेट के लिए एक रूट मेप है रूट ब Fraktionलने का मे रूदान भरने से पहले हर एक पालेट को यह दिया जाता है कि इस तरह के रूट मेप को हम चोपर चलाने के लिए पिछले पांस सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें उस एक्सिडेंटल जो उन से दूरी बनाए रखते हुए घुमावदार रस्ते के उपयोग करने का इंस्ट्रेक्शन दिये गए हैं इसे बक्षी इन दोनों चार्ट् क्या समानता है इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है ये है असली और ये है नकली इसका अर्थ क्या हुआ इसका मतलक कि मोहन के चोपर के रूट में बतलाव किया गया इसके अलावा उसका पाइलट भी विदेशी था उसके लिए वो जगह नहीं थी और अंधेरा भी काफी हो चुका था ऐसे में पाइलट क्या करेगा चाहिर सी बात है रूट में दिये गए मेप के अनुसारी उड़ान भरिएगा यूर अनर तुल्मिला के मोहनार्या जी के विदेशी पाइलेट ने बदले हुए रूट मैप पर जो रूट था उसका उपयोग किया ना कि गुमावदार रूट पर गया सीधा चट्टान के उपर से गया और इसके बाद क्या हुआ यह हम सब जाना लेकिन के जी वो शक्स आखिर है कौन जिसने रूट मैप बदला मैं बताउं यूर अगर पाटक साब आपको एतराज ना हो तो उत्तर है इसका आपके बास है तीजी ना यूर अनर मैं थडारी जी की कंपनी में काम करने वाले राघव जी को यहां पे बुलाना चाहता हूं एजाजत थी राघव जी मोहन आरिया जी को चौपर की ज़रूरत थी यह तो हम सब जानते हैं लेकिन आपकी जो बॉस है ठडानी जी उनका कहना है कि आपने फोन करके उनको बताया कि मोहन आरिया जी को चौपर की ज़रूरत है जी नहीं यह गलत है मैंने इस तरह का कोई भी कॉल नहीं क क्या बखवास कर रहे हो तुम ही ने तो मुझे फोन किया था कि मोहन को एक चौपर की ज़रूरत है और साथ में मैंने तुम्हें ये भी कहता कि उनसे कोई पेमेंट नहीं ली जाएगी क्योंकि मैं जर्साहब मोहन की तरफ दोस्ती का हाथ पढ़ाना चाहता था शांत हो जाए थड़ानी जी अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखिए अपने बिगड़ोवे हेलिकॉप्टर पर तो आप कंट्रोल रखनी पाए रागो जी ये बताईए कि इनकी कंपनी में आप क्या काम करता है आपकी जिम्यदारी क्या जी मैं इस कंपनी में एक अएएट आपकी आपके सामने है ये बंदर जूट नहीं बोल रहे है नहीं छाल आप ये सब गलत है इसने मुझे फोन किया था मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दावे के साथ को मैं भी कह रहा हूं और मेरे पास तो मोबाईल टेलिफोन कंपनी के रेकॉर्ड्स भी है नहीं वो कॉल मुबैल से नहीं, PC-O से किया गया था आपने कहा और मैंने मान लिया धराने जी एक जूट को छुपाने के लिए आप दूसरा जूट बोल रहे हैं दूसरे के लिए तीसरा लेकिन आपको भी पता है कि मोहनारिया की मौत की बीचे आप ही का हाथ है जैसे आपको पता चला कि मोहनारिया को एक हलिकॉप्टर की जरूरत है तो आपने दोस्ती के पैगाम के तौर पर वो भीना मेंटनेंस वाले हलिकॉप्टर भेज दिया और विसाथ में रूट में भी बदल दिया ताकि जो विचारा पाइलेट है वो चट्टान की उपर से हलिकॉप्टर ले जाए और मोहनारिया जी मौत की और नीचे खिचे चले आए लोचुमबक की वज़त से अरा उसके बाद आपको पता चला कि ये जहांच अगर होगी तो आप पकड़े जाएंगे क्यूंके मेंटेनेंस नहीं किया था इसलिए आपने करमचारी हजय को भी रास्ते से रटा दिया एक जूट को छुपाने के लिए दूसरा जूट, एक मौत की जूर्म से बचने के लिए दूसरी मौत ये सब खलत है मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मैं बेगुना हूँ वे गुना आप दस साल पहले भी नहीं थे आप इना पनी पत्नी की अठ्या किये तब भी आप फुनी थे और आज भी आप खुनी है नहीं यह सब जूट है मेरे बापा ने कुछ नहीं किया है उन्हें छोड़ दीजे प्लीज यह अनर तस वर्ष पूर्व की जजगटना की प्रोसेक्यूटर महुदय बात कर रहे है मिसिस थडानी की मृत्यू यह उनकी मृत्यू के मेडिकल रिपोर्ट से यह रहून जिन से यह प्रमानित होता है कि मिसिस थडानी को स्किजोफरेनिया नामक मानसी के रोग जिसके चलते उन्होंने आत्महत्या की एक सर्वे के अनुसार यह पता लगता है यह और अनर की स्किजोफरेनिया से पीडित लोग अकसर आत्महत्या करते है मैं अदालत से अनुरोद करता हूँ कि प्रोसिक्टर महुदय को हितायत दी जाए कि बिना साक्षिय कि वो मेरे मुख्खिल पर आरोप न लगाए मुझरिम को मुझरिम नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे जैसवाल साब शमाचार अगर मैं भरी अदालत में ये कहूँ कि आपके पिता चोर थे आपको कश्णार अगर अपनी सीमा साग्या बढ़ रहा है बाठक साब चिलाएए मत चिलाने से गले की नसिप है जाती है इसी बात का अभास कराना चाह रहा है था आपको कि बार बार अगर किसी संतान के पिता को पूनी खूनी खूनी कहे तो संतान को कश्ट तो हो गई ओडर ओडर प्रोसिक्यूशन को वार्ण किया जाता है कि बिना सुबूत किसी को मुझरिम कहना बंद करे यूर ओनर इस केस के चलन में हर व्यक्ति उस चट्टान की जहनकारी प्राप्त करने में विस्त होगी है किन्तु किसी ने ये पता लगाने का प्रयास नहीं किया कि तसकरी करताओं का सरदार कौन है मैं अदालत को बताना चाहूंगा यूर ओनर कि वो व्यक्ति कौन है ये भी कहूंगा कि वो व्यक्ति आज इस समय इस अदालत में उपस्तित है क्यवल कहूंगा नहीं ये रोड पस्ट भी करूँगा प्रबाणित भी करूँगा सुकुमारन जी इन्हें मैं प्टखरे में बुलाने के अनुमती चाहता है अनुमती बड़ी विचित्र बात है सुकुमारन जी आपका जो होटेल है सुना है कि वो बिल्कुल चलता ही नहीं उसे व्योवसाय से आपका कुछ लाब नहीं हो तो खाली पड़ा रहता है होटेल आपका उसके बाद भी आप हर समय भूब सारे ठेर सारे पैसों का निवेश करते रहते हैं उसमें अपने होटेल को शांदार बनाने में ऐसा क्यों कहीं है आप ऐसा तो नहीं कि आपका होटेल पसकरी का अड़ा है और वहीं से आप समुद्र पर नज़र रखते हैं योर ओनर इंस्पेक्टर दवे ने सुकुमारंजी के होटेल रूम पर रेड मारे चापा मारा और कुछ अमूल यवस्तु वहां से बरामत किये हैं जिन में से एक दूरबीन भी है जिसका व्योग किया जाता है राथ में देखने के लिए योर ओनर इंस्पेक्टर दवे ने वो चित्र भेजे हैं मुझे इमेल द्वारा अपने फोन पर अपना फोन आउन करने के अनुमती चाहता है अनुमती योर ओनर मुझे शंका है संदेह कि जो कुछ भी हुआ है इसके पीछे सुकुमारन जी का ही हाथ सर्व प्रथम इन्होंने दानी सहाब और आर्या सहाब के बारे में सारी जानकारी इप्राद उसके बाद राघव बन इन्होंने धडानी सहाब को फोन किया और उस हेलिकॉप्टर के बाद की जानकारी इन्होंने जब आर्या सहाब उडान भरने वाले थे तब जा करके इन्होंने वो उडान का नक्षा बदला जिसके कारण वो चौपर जाके चट्टान से टकराया गया और दुरगटना गरस्त हो गया केवल इतना ही नहीं यह रोना थडानी सहाब पर इसका आरोप डालने के लिए इन्होंने इनके करमचारी अजय को फासा अजय के द्वारा इन्होंने हेलिकॉप्टर के मेंटेनेंस रेकॉर्ड्स बदलवाए ताकि संदे थडानी सहाब पर जाए और जब इन्हें आभास हुआ कि हो सकता है अजय सच उगल दे तो इन्होंने अजय की भी हत्या क्यों मैं मानता हूँ कि मैं स्मगलिंग का रेकेट चलाता हूँ लेकिन मोहन आरे और अजय का खुन मैंने नहीं किया मुझे तो बिल्कुल पता भी नहीं था कि मोहन सर चौपर से जाने की बात करेंगे मैंने तो उनके लिए एक मोटर बोट का इंतिजाम किया था और मैंने उस बोट वाले से खास तोर से कहा था कि वो टापू के सामने से बिल्कुल न जाए सुकुमारन मुझे जल से जल एक चौपर की जरुवत है देखो कल सुबह ही मुझे उस आइलेंड के लिए उडान भरनी है पर आप तो आज ही जाने वाले थे मैंने आपके लिए मोटर बोट का इंतिजाम भी किया है क्या करें सुकुमारन बदमा की तब्यत कुछ ठीक नहीं है और पानी के रास्ते वो जानी सकती क्योंकि उसे बोट में थोड़ी प्रॉब्लम होती है तो मेरी खाल में चौपर ठीक रहेगा और सेफ भी रहेगा लेकिन सार कल ही इतनी चल्दी में शद्ट चौपर का अरेंजमेंट ना हो पाए सार आप बोटर बोट से ही क्यों नहीं जाते है ओ फो सुकुमारन तो में इस तरह की फालतू सला देकर मेरा टाइम बरबाद मत करो तुमसे जो कह रहे हैं वो करो हर हालत में कल सुबा तक मुझे चौपर चाहिए अरे मैंने एक पाइलेट भी एरेंज कर लिया उसके लिए फोके सर पाइलेट तो फॉरण इंजन आन करने के लिए के लिए को सुरी सर लेकिन बैतर यही होगा कि अगर आप अपनी यात्रक अलतक के लिए अंधेरा भी होने वाला है और आपको तो मालूम है कि वो टापू शापित है और आप सब बगवास है सुकुमारन अनियों जूटी बातों से मेरा इरादा नहीं बदा सकते अगर मुझे महन आरा को मारना इंथा तो मैं उन्हें सफर पर जाने से रोकता ही क्यों यहर आरगर, सुकुमारन जी की कही हुई सारी बातों की जहाच करना ज़रूरी है क्यूंकि मुझे नहीं लभता vista order order यह दालत दो गंटों पे बात कर चुरूबगी हाँ दवे बोल, हाँ गेडी, मेरी इस मोटर बोर्ट चलाने वाल से बात हुई है, उसका अब यह कहना है कि सुकुमार ने उस दिन उससे कहा था कि बोट को चटान की तरफ लेकर मज जानो, अच्छा, और कुछ पता चला, और हाँ एक बात और, राजन ने अदालत में सही कहा इसके फोन पर एक पीसियो से कॉल आया था, मन्जिल अभी दूर है तवे, वरुन ठीक होता तो शाहिद है, चिंता मत क्रुकेडी, दवे तुमारे साथ है, तैंक्स यार, तैंक्यू, तो नागव जी वो फोन कॉल आपने नहीं किया धड़ा नहीं साब, सर मैं कितनी बार का कि मैंने इस तरह का कोई भी कॉल ने किया, और आपने मेरे फोन रिकॉर्ड शेक भी किया है, वह आपने फोन कॉल नहीं किया, तो प्रश्ण उठता है कि वो फोन कॉल किया खिस नहीं, तैंदे, नानी साब से पूछते है, थड़े नी साब, कितना समय हो गया रागव जी को आपके साथ काम करते करते, कैसे भेट हुई आपकी इसे, बताइए ना से, रागव मेरे लिए कुछ छे महेने से काम कर रहा है, इसे मैंने स्वामी राजनाथ की सिफारिश पर रखा था, अच्छा-च्छा स्वामी राजनाथ जी के कहने पर आपको, बड़ी घनिष्ट मित चित्रता है आपकी स्वामी जी के साथ, ये चित्र हैं देखी, जी हाँ, मैं गुरु जी का भक्त हूँ, अच्छा, और ये बात मेरे बॉस राजन ठंडानी को भी मालूम है, अब्जेक्शन योर ओनर, मैं वेस्ट हो रहा है, अच्छानक स्वामी राजनाथ जी को बीच मे आने की क्या सुन रहते हैं, यहां पर डिसक्शन चल रहा था कि हेलिकॉप्टर में वो नकली नक्षा रूट में आया कहां से, तो बैतर होगा कि सीधे सीधे आप, यहां एक प्रशन उठा है, जिसका उत्तर हम ढून रहे हैं, कि महवा नार्या जी का अत्यारा कौन है, जी क वकालत करते हैं, मेरे बाबुजी की समीन पड़ी है राजस्तान में, अगर आप अस जमीन को जोत कर कुछ ववा ना चाहे वहां तो, अब यहां यहां, यह चित्र देख रहे हैं आप, इसमें यह जो व्यक्ति हैं, स्वामी राजनात हैं, यह यह है रागव जी, यह पीछे जो व्यक्ति खड़ें से पहचानते हैं, आप देखें कौन है वो, आप पहचानते हैं, मैं यह शायद मोहन आरिया जी हैं, निश्चित रूप से मोहन आरिया जी ही है, यह राणर, मैं चाहता हूँ कि आप भी ध्यान से इस चित्र को एक बार देखें, मोहन आरिया जी ही है बहुत कम लोग जानते थे कि मोहनारिया जी भी स्वामी राजनाथ जी के भक्त है वो भी अलोकिक शक्तियों में विश्वास रखते थे एक मिल्ट योरॉनर ये मोहनारिया सहाब के बैंक की सुची है जिससे ये स्पष्ट होता है कि ये बहुत सारा धन उनके अकाउंट से स्वामी राजनाथ जी के अकाउंट में ट्रांसफर किया गया था वह घनिष्ट मित्रता थी दोनों के बीच किन्तु ये संबंद ज्यादा समय तक टिक नहीं पाया स्वामी राजनाथ ने उन्हें बाहर कर राजन्त दानी साहब को अपना भक्त बनाया क्योंकि वो जानते थे कि मोहनार्या जी के पास उनके कई सारे राज हैं जो वो बोल सकते हैं और संबंद इसी कर स्वामी राजनाथ मोहनार्या साहब को मरवाया और आप ने राख़च जी आपने इस योजना में स्वामी जी का साथ दिया जी नहीं आप ही ने पी-सी-ओ से राजन्त दानी साहब को फोन किया था जी नहीं मैंने कोई कॉल नहीं कि था आप ही ने उन्हें फोन करके घलिकॉप्टर की बात बताई थी जी बिल्कुल आप की है की है या नहीं जासाब मुझ पर जुटा जाम लगा रहा है मैंने कोई भी कॉल नहीं किया था असली मुझन स्वामी जी मैं नहीं हूँ अरे लेकिन गेहूं के साथ तो गुन्बी पिस्ता है मेरे दोस्त स्वामी जी को कटगरे में बुलाने के अनुमती जाए अनुमती परम पूझ्य स्वामी राजनात बाबा अब आपकी भलाई इसी में है कि आप म्याधिश मौधे को सच सच बता दे एक बाले जुर्म कर ले क्योंकि अगर मैं बोलने लगा तो आपके जनम से लेकर के अब तक की पूरी कुर्ली खुलूंगा सारी काली कर्टूते बाहर आ जाएगे क्या कहना चाहेंगे और क्या करता मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था मोगा नार्या ने न केवल पैसो से मेरी साहता बंद कर दी बल्कि लोगों को मेरे वरुद बढ़काया बहुत से रास थे मेरे उसके पास उने खोलने के लिए मुझे दमका रहा था अब आपी बताईए जज साहब मैं एक महान सम्या से दुनिया भर के लोग मेरे पैर छुते हैं और मैं एक इंसान से ड़के जी रहा था उसके पैरों में बैट कर दया की फीक मांग रहा था इसी लिए इसी लिए मैंने मुहान हार्या को सला देने का फैसला कर लिया इस काम में राघव ने मेरा पूरा सायोग किया मैंने ही उसे चौपर के बारे में राजन को फोन करने के लिए काता हूँ अफिर चौपर का नक्षा मैंने राघव और एजय की मदद से पतलवा दिया अजय हमारे साथ पूरे कामों में था लिकन को थार था हमारी बाते केड़ी को बताने चला चला गया उपर स्वयमभू गबरा मत पच्चा मुझे पता है कि तू फोन पर किस्से बाते कर रहा था मैं तेरी पीडा दूर करने आया हूँ फिर उसके बाद मुहानार्य के खून का केश शुरू हुआ मैंने खुद को उस खून से बचाने के लिए दापो की जूती कहानिया बनानी शुरू कर दे मुझे पता था कि अदालत स्यतानी शुक्ति जैसी बातों पर विश्वास करके मुझे सजा नहीं दे पाएगे लेकिन हां इन सब बातों से मेरा प्रचार बहुत हो रहा था जब से मीडिया ने मेरी सोई हुई छिटान को जगाने वाली बात दुनिया तक पहुचाई फिश्व के कोने कोने से भक्तों की फिर लग गई नाखो करोडो रुपय का चंदा आने लगा मैंने अपने आपको बचाने के लिए सब किया ज़ा साब सब बचाने के लिए या डालत राजनात को मोहनारया के कतल में दोशी पाती है और उन्हें उम्र कैद की सब्जा सुना है और साथी राघ्व को राजनात का साथ देने के लिए दस साल कैदे बामुशक्कत की चज़ा सुना है और राजन थडानी को इस केस से बाहिस्द बरी करती है The case is closed पाठक साफ, जी आप कोई असली बाबा को जानते हैं जहां योग साधना होती हो, मन ज्यानती के लिए जाना चाहते हूं करें आप जाना चाहते हूं, कोई फाइदा नहीं है जैस्वाइद साफ उपलने लाके, कोई अलोकिक शक्ति, कोई भूत बरेत नहीं था इस अब उस्सा, बाबा की रची हुई योजनाती, रुपय बनाने के लिए सब पता नहीं, इस देश से अंद विश्वास कब ख़तम होगा? मुझे भी पता नहीं हो, लेकिन उमीद करता हूं यह बहुत जल्द हम इस अंद विश्वास से निकलकर, हमारी अंदुर नी शक्ति को पहचानेंगे चल्ड, मुझे घर छोड़ेता, बसको सब, सब, सुरी, क्या हुआ तरी अंदुर नी शक्ति को? मुझे अंदुर नी शक्ति को?